नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे youtube channel sk agriculture में। किसान भाइयों, वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अगर हमारे चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइए। दो बातें आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। एक तो जो ये वीडियो आप देख रहे हो, ये वीडियो क्लिप शुरुआत में चल रही है जिसमें हम हमारे गेहूं की फसल को पानी लगा रहे हैं। तो जो ये तरीका है वो किस प्रकार का तरीका है, मैंने क्या क्या बुआई के समय खाद डाले हैं इसमें, वो मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ। दूसरी जो बात मैं आपको बताऊंगा कि प्रति एकड़ कंप्लीट डोज गेहूं के लिए क्या है। आप जो भी खाद आप डाल रहे हो कितना डालना है आपको, प्रति एकड़ गेहूं में कितना डोज आप डालोगे खाद का शुरुआत के समय, तो आपके गेहूं का बम्पर उत्पादन आपको मिलने वाला है। तो वीडियो को कंप्लीट पूरा देखना, लगातार देखना, बहुत ही अच्छी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो शुरू करते हैं वीडियो को, जानते हैं जो तरीके से मैंने बुआई की है तो वो जो तरीका है किसान भाइयों, मैं बहुत सारी वीडियो में बता चुका हूं कि हम जो है सूखे में गेहूं की बोवनी करते हैं। दो बार खेत की जुताई की, कुली लगाकर इसको प्लेन किया और उसके बाद हमने जो है मशीन से सीड ड्रिल से जो है इस साल मैंने DAP के साथ बुआई की है। देखिए किसान भाई, मैं हमेशा NPK बारह बत्तीस सोलह काम में लेता था, इस बार सोसाइटी में मिला भी नहीं, तो DAP प्लस MOP जो इसके अंदर हमने डाला है, DAP गेहूं के साथ मिलाकर बोवनी कर दी, MOP को मिला नहीं सकते थे तो उसको जो है फिर हाथों से छिड़काव कर दिया। इन गेहूं में जो ये खेत है मेरा, ये पच्चीस आरी का खेत है जिसको हम एक बीघा करते हैं। तो ये जो पच्चीस आरी का खेत है इसमें मैंने श्री राम कंपनी के गेहूं लगाए। बाकी मेरे जितने भी गेहूं लगने वाले हैं वो लगने वाले हैं पूसा तेजस एच आई सत्तासी उनसाठ। वो खाने के लिए थोड़ा कम काम में आता है, दाना बड़ा होता है, रोटी कड़क हो जाती है। तो ये एक बीघा गेहूं मैंने जो है श्री राम के लगाए हैं ताकि इनको मैं अपने घर पर खाने के लिए उपयोग में ला सकूँगा। इसमें मैंने जो है लगभग दस कट्टे, एक बीघा के अंदर दस कट्टे DAP डाला, MOP डाला। इसके अलावा मैंने दस कट्टे इसमें वर्मी कंपोस्ट जो मैं खुद तैयार करता हूँ उसका मैंने इसमें उपयोग किया है। उसको मैंने इसमें बुआई होने के बाद पानी लगाने से पहले पहले आगे आगे वर्मी कंपोस्ट का भी छिड़काव कर दिया। तो इस प्रकार से जो है हमने सूखे में गेहूं की बोवनी की है और ऊपर से हम पानी लगा रहे हैं। आगे भी आपको इससे जुड़ी वीडियो देखने को मिलती रहेगी। अब जो दूसरी महत्वपूर्ण बात है कि हम अगर गेहूं बुआई कर रहे हैं तो कंप्लीट डोज क्या होना चाहिए। तो देखिए प्रति एकड़ के हिसाब से मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ कि NPK बारह बत्तीस सोलह जो डाल रहे हो, नाइट्रोजन फास्फोरस पोटास तीनों ही होते हैं, तो पचास किलो प्रति एकड़, एक बैग एक कट्टा पूरा डाल देना है प्रति एकड़ के हिसाब से। ये आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। दूसरी यहाँ पर जो बात आती है कि NPK बारह बत्तीस सोलह भी सब जगह अवेलेबल नहीं होता है, तो इसके लिए हमको क्या करना है, तो इसके लिए आप DAP का कट्टा लीजिए, DAP का कट्टा डालिए, साथ में पच्चीस किलो MOP डाल देना प्रति एकड़ के हिसाब से।
Muriate of potash, potassium chloride जो आता है उसको डालना है 25 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से, जिसको आप गेहूं के साथ में मिलाकर, DAP के साथ में मिलाकर बोवनी नहीं कर पाओगे मशीन से, लेकिन फिर छिड़काव कर देना, लेकिन दोनों को ही बुआई के समय डालना है। तो इस प्रकार से आप गेहूं का कंप्लीट डोज बनाएं, उसके बाद गेहूं की बोवनी करें, ताकि फिर बाद में आपको जो है ना इनकी कमी महसूस ना हो और आपको किसी भी प्रकार से अपनी फसल में किसी भी प्रकार का कोई नुकसान उठाना ना पड़े। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।